Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से सीटेट से संबंधित है। आज इस वीडियो में हम लोग NCERT बुक क्लास 7 का लेसन नंबर 4 ऊष्मा को देखेंगे। इस वीडियो से पहले हम लोगों ने NCERT बुक क्लास 7 विज्ञान का लेसन 1 से लेकर लेसन 3 तक देख चुके हैं। अगर आप उसे नहीं देखे होंगे तो प्लीज़ देख लीजिएगा। अगर आप CTET Paper 1 और CTET Paper 2 में गणित और विज्ञान की तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये लेसन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेसन नंबर 4 है, यानी अध्याय 4 है ऊष्मा, और सीटेट में इससे कम से कम 5 से 6 क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं ऊष्मा होता क्या है। ऊष्मा मीन्स एक तरह से गर्मी। जैसे मैं अगर पानी गर्म है तो उसमें हाथ डालते हैं तो हाथ में क्या होता है, ऊष्मा का महसूस होता है कि ऊष्मा उसमें है। इस लेसन में पढ़ना क्या है, तो पढ़ना यह है कि ऊष्मा यानी ताप का हम कैसे माप सकते हैं। तापमापी द्वारा मापेंगे, क्योंकि ताप है, ताप को मापना ही तापमापी कहलाता है, जिसे हम थर्मामीटर के नाम से भी जानते हैं। वो कितने तरह का थर्मामीटर का आप उपयोग करते हैं, इस समय कैसे कैसे मापते हैं, मापते हैं को किस तरीके से मापते हैं, किस तरह के सावधानियों का उपयोग करना चाहिए, मतलब किस तरह की सावधानी बरतनी चाहिए तथा कैसे उसको सुरक्षित रख सकते हैं, इसके बारे में चर्चा करेंगे। साथ में ऊष्मा का हस्तांतरण कैसे होता है, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान, चाहे एक जगह ऊष्मा अगर हो रहा है तो क्या चारों तरफ ऊष्मा फैल सकती है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो अगर इस पे क्वेश्चन आता है कि ऊष्मा का हस्तांतरण किस प्रकार का होता है, तो तीन तरीके से होता है, जिसकी चर्चा हम अंदर करेंगे। एक होता है चालन, दूसरा होता है संवहन, तीसरा होता है विकिरण। तीनों में बहुत डिफरेंस है, तीनों आपको समझ में आना चाहिए, जो हम आपको विस्तार से इस वीडियो में बताएंगे। इसके अलावा और भी सीटेट में जो प्रश्न आते हैं वो है आपका कि समुद्री समीर क्या होता है, समुद्र समीर, तथा थल समीर क्या होता है। इससे भी सीटेट में बहुत सारे प्रश्न पूछे जा चुके हैं, थर्मामीटर से भी पूछे जा चुके हैं। यहाँ तक कि छोटा सा क्वेश्चन ये भी आया था कि मानव का तापमान कितना होता है। तो ये सारे बिहार टेट में भी ये क्वेश्चन आया था कि ये सारे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, छोटे-छोटे प्रश्न हैं और एक बार में ये आपका कंसेप्ट क्लियर कर देगा। तो चलिए बिना देरी के हुए इस लेसन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो पिछले लेसन को जोड़ते हुए इन्होंने इस लेसन को स्टार्ट किया है, यानी जो हमने पिछले लेसन में पढ़ा था ऊनी वस्त्र वगैरह के बारे में, उसी लेसन से इन्होंने स्टार्ट किया है। तो सबसे पहले चर्चा है इसमें ऊनी वस्त्र के बारे में। तो ऊनी वस्त्र जांतव रेशों से बनाए जाते हैं। जांतव रेशों के बारे में फिर से हम आपको बता देते हैं, जो जंतुओं से प्राप्त होते हैं, जैसे जंतु जैसे जांतव, समझ में आ गया। तो दोनों ज से है इसलिए जांतव रेशे से प्राप्त होते हैं ऊनी। जैसे जानवर को देखें है ना, जिससे ऊन हम लोगों को पिछले वीडियोस में पता चला था कि ऊन प्राप्त होता है।
हम शीतकाल में ऊनी वस्त्र पहनते हैं। अब शीतकाल नाम क्यों दिया गया? क्योंकि शीत जैसा है यानी ठंडा के मौसम है, तो उसमें किस तरह का वस्त्र पहनते हैं? ऊनी वस्त्र पहनते हैं जो हमें गर्म रखते हैं, जो हमें क्या रखते हैं? गर्म रखते हैं। इसके बाद सूती वस्त्र, हमने एक और नाम लिया था पादप रेशों के बारे में, तो दूसरा पादप में क्या होता है? पौधा को, उसी के बारे में सूती वस्त्र जो होता है, सूती वस्त्र पादप रेशों से बनाए जाते हैं। मौसम गर्म होता है तब हम हल्के रंग के सूती वस्त्र पहनना पसंद करते हैं, ये हमें ठंडक का अनुभव कराते हैं। तो दो तीन नाम याद रखिएगा, जब भी ऊनी वस्त्र रेशम वस्त्र की चर्चा हो तो किससे प्राप्त होते हैं? तो जांतव रेशों से प्राप्त होते हैं। सूती वस्त्र की जब भी चर्चा आए तो किससे प्राप्त होते हैं? तो पादप रेशों से प्राप्त होते हैं। और जब भी गर्मी के मौसम में किस तरह के वस्त्र पहनते हैं तो हम लोग सूती वस्त्र पहनते हैं, ये याद रखिएगा। ठंडी के मौसम में कौन से वस्त्र पहनते हैं? तो ऊनी वस्त्र पहनते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कोई वस्तु गर्म है या ठंडी, इसके बारे में चर्चा है। तो जैसे गर्म और ठंडी बेसिक रूप से अगर आप देखना चाहें, जैसे पानी गर्म है तो उसमें उंगली डाल के आप देख लेते हैं कि हाँ पानी गर्म है, इससे अब हम नहा सकते हैं। अगर ठंडी के मौसम में नहाते हैं तो ऐसे ही चेक करते हैं कि इतना गर्म ठीक है और थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, लेकिन इस पर हम विश्वास नहीं कर सकते हैं। किसी भी चीज़ का अगर तापमान मापना हो तो इस पर हम विश्वास नहीं कर सकते हैं। यही लिखा हुआ है, कोई वस्तु कितनी गर्म है या ठंडी, या हम अपनी स्पर्श इंद्रियों पर विश्वास नहीं कर सकते हैं, यानी स्पर्श करके उसे विश्वास हम नहीं कर सकते। किसी वस्तु की उष्णता, गर्मी यानी कि विश्वसनीय माप उसके ताप से की जाती है। किससे की जाती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसके ताप से की जाती है। ताप मापने के लिए उपयोग की जाने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? तापमापी। ताप को मापना है तो तापमापी कहते हैं। तापमापी को दूसरा कहते हैं थर्मामीटर कहते हैं। तापमापी का दूसरा नाम क्या है? थर्मामीटर। थर्मामीटर नहीं जानते हैं आप, ताप मापते हैं ना कि कितना बुखार हो गया थर्मामीटर से नाप लो, तो जनरल भाषा में वो क्या है? एक तापमापी है। अब दो तरह के तापमापी का उपयोग अभी करंट में हम विस्तारपूर्वक बताएंगे। एक डॉक्टरी थर्मामीटर का होता है, एक और नाम आएगा जो आगे मिलेगा आपको। तो सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं डॉक्टरी थर्मामीटर। ये सामने आपको पिक्चर भी दिख रहा है और ये पिक्चर आपका डॉक्टरी थर्मामीटर होता है। ये ऐसे ही आपने देखा भी होगा, इससे आप जांचते भी हैं। सीटेट में इससे प्रश्न भी पूछा गया। दो तरह के प्रश्न पूछे गए हैं। एक तो मानव शरीर का टेम्परेचर कितना होता है, वो सामान्य मानव शरीर का, सामान्य मानव शरीर का मतलब एक तरह से औसत रूप में उन्होंने निकाल के रखा है, क्योंकि जितने दुनिया में व्यक्ति हैं ना, सारे व्यक्तियों के कुछ टेम्परेचर कम भी हो सकते हैं, ज़्यादा भी हो सकते हैं। ठीक से सुनिएगा, कुछ व्यक्तियों के टेम्परेचर कम भी हो सकते हैं, ज़्यादा भी हो सकते हैं, फिक्स नहीं होते हैं। तो औसत निकाल के मतलब जनरल रूप से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का देखा गया कि इतना टेम्परेचर होता है, यानी सैंतीस डिग्री सेल्सियस 98.6 फ़ारेनहाइट में मानव शरीर का तापमान औसत रूप से माना गया है। इससे थोड़ा सा कम, थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है। चलिए डॉक्टरी थर्मामीटर के बारे में पढ़ते हैं। डॉक्टरी थर्मामीटर आपने देखा भी है, यूज भी करते हैं जब फीवर होता है, तो इसमें कुछ जानना नहीं है, बस थोड़ा सा जान लेना है। जिस तापमापी से हम अपने शरीर को ताप को मापते हैं उसे डॉक्टरी थर्मामीटर कहते हैं। डॉक्टरी थर्मामीटर कैसे याद करेंगे, तो हमें फीवर होता है ना कि डॉक्टर थर्मामीटर एक लगाते हैं, उसको हम कहते हैं डॉक्टरी थर्मामीटर। डॉक्टरी थर्मामीटर में एक लंबी बारीक तथा एक समान व्यास की कांच की नली होती है। समान व्यास की यानी बीच से जो कटने वाली जो पूरा होता है ना उसे व्यास कहते हैं। को समान व्यास की कांच की नली होती है। इसके एक सिरे पर एक बल्ब लगा होता है। देखिए ये बल्ब लगा हुआ, इस बल्ब का भी खूबी है, एक सिरे पे जो बल्ब लगा उसका भी खूबी है, और ये अंतर करेगा जब नेक्स्ट पढ़ेंगे ना, यहाँ पे देखिए प्रयोगशाला तापमापी से और उस डॉक्टरी तापमापी से यानी थर्मामीटर से दोनों में डिफरेंस यहाँ पे हमने लिखा है, तो दोनों में अंतर हम आपको दिखाएंगे। इसे विभंग यानी किक कहते हैं, जो आपने सामने ही दिख रहा है ना ये वाला, तो ये इसको हम क्या कहते हैं, विभंग या किक कहते हैं। इसके द्वारा कुछ अंतर होता है, वो डिफरेंसेस बताएंगे जो सीटेट में पूछा गया प्रश्न है, वो भी पूछा गया था। यानी दो तीन प्रश्न यहाँ से पूछे गए हैं। और यहाँ आगे पढ़ रहे थे कि इसके एक सिरे पे एक बल्ब होता है, बल्ब में पारा भरा होता है, बल्ब के बाहर नली में पारे की एक पतली चमकीली धारी देखी जा सकती है। देखिए पारे की इसमें चमकीली धारी देखी जा सकती है। लाइव जब देखिएगा तो आपको मिल जाएगा। वैसे भी जब यहाँ लगाते हैं यानी कहीं पे भी मुंह वगैरह जहाँ भी यूज करना चाहते हैं, चाहे बगल में, तो वहाँ पे जब यूज करते हैं फिर सामने देखते हैं तो हाँ इतना टेम्परेचर इनका हाई है, इतना है, इतना बढ़ा हुआ है, मतलब वो सौ डिग्री है या अधिक है अगर फीवर होगा तो, नहीं तो नॉर्मल होंगे तो सैंतीस डिग्री के लगभग हो, सैंतीस डिग्री सेल्सियस के लगभग होगा, नहीं तो ninety eight point six Fahrenheit के लगभग होगा। चलिए यहाँ पारा भरा होता है, बल्ब के बाहर नली के पारे की एक पतली चमकीली धारी देखी जा सकती है। डॉक्टरी थर्मामीटर का ताप परिसर 35 डिग्री सेल्सियस से बयालीस डिग्री सेल्सियस होता है। ये भी याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस होता है। किसका होता है ये? डॉक्टरी थर्मामीटर का। अगर हम आपसे पूछें कि प्रयोगशाला तापमापी जो आगे हम पढ़ने वाले हैं उसका परिसर क्या होता है, उसका 10 डिग्री सेल्सियस से 110 डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है उसका? 10 डिग्री से 110 डिग्री सेल्सियस। इसका कितना होता है? 35 से 42 डिग्री सेल्सियस। याद रखिएगा, यहाँ पे भी लिखा भी होगा, इसमें देखिएगा तो ये 35 से 42 तक होता है डॉक्टरी थर्मामीटर। इतना याद रखिएगा ना, 35 से 42 क्यों रखा गया, ये भी याद करने की बात है ना, को इसलिए रखा गया ना क्योंकि हमारा जो टेम्परेचर है ना, टेम्परेचर वो सैंतीस डिग्री होता है, को सात का पहाड़ा पढ़ के इन्होंने रख दिया है, तो सात पच्चे पैंतीस, सात छक बयालीस, याद हो गया, सात पच्चे पैंतीस, सात छक बयालीस, यानी सात का एवरेज में उन्होंने रख दिया कि चलो सात रख देते हैं, कम ज़्यादा होगा बुखार उखार होगा तो पता चल जाएगा, कम होगा तो इतना होगा, ज़्यादा होगा तो इतना होगा, उससे ज़्यादा हुआ तो टिकट कट जाता है, इसीलिए उतना ही रखा गया क्योंकि हम ही को यूज करना है ना, किसी और चीज़ को हम माप नहीं सकते हैं, इसीलिए उतना ही रखा गया, सात का एवरेज में रख दिया गया। उससे ज़्यादा हो गया तो समझिए कि लोग कहते हैं कि टिकट कट जाएगा, यानी ऊपर जाने का रास्ता खुल जाएगा। तो 35 डिग्री सेल्सियस 42 डिग्री सेल्सियस तक होता है। दूसरा मापक्रम फ़ारेनहाइट स्केल है जिसका परिसर चौरानवे से 108 डिग्री होता है, डिग्री तक होता है। ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है कि कितना तक कितना होता है, ये पूछा जाता है प्रश्न, तो इसे भी याद रखिएगा, चौरानवे से 108 डिग्री तक होता है। 108 के बाद लोग क्या कहते हैं, टिकट कट जाएगा। 108 मतलब बहुत हाई है, 104 ही के बाद लोग कहना शुरू कर देते हैं कि अब नहीं रहेंगे ये। और ये स्टार्टिंग कहाँ से होता है, चौरानवे से, चौरानवे से 108, याद रखिएगा चौरानवे से 108 तक होता है। ये याद क्लियर तरीके से रखिएगा, ये फ़ारेनहाइट में होता है। तो सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में अंतर भी याद रखिएगा। जब भी सेल्सियस की बात होगी तो सात का पहाड़ा याद होना चाहिए, सात पच्चे पैंतीस, सात छक बयालीस, ठीक है। जब भी फ़ारेनहाइट की बात हो गई तो चौरानवे एक सौ आठ, एक सौ आठ के बाद टिकट कट जाता है, ये याद रखिएगा, चौरानवे से एक सौ आठ। चौरानवे के बाद दो छियानवे होता है ना, उसी के लगभग में होता है, कि दो कम कर दीजिएगा, एक सौ आठ। इससे पहले किया जाता है, मतलब फ़ारेनहाइट का इस्तेमाल पहले किया जाता था। मानव शरीर का सामान्य ताप सैंतीस डिग्री सेल्सियस या 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट है, याद हो गया, ये जरूरी था। अब हम चलते हैं थर्मामीटर से ताप मापना। डॉक्टरी थर्मामीटर में बड़े चिन्हों के बीच एक डिग्री का अंतर है तथा इन चिन्हों के बीच पांच भाग है। ये भी सीटेट में पूछा गया प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखिएगा। डॉक्टरी थर्मामीटर में दो बड़े चिन्हों के बीच एक डिग्री का अंतर है। कितने डिग्री का? एक डिग्री, यानी छत्तीस से सैंतीस पहुंचते हैं तो एक डिग्री का अंतर देख लीजिए, हमने दिखाया भी है यहाँ पे, यहाँ पे देखिए छत्तीस से सैंतीस। अब यहाँ पे बीच में क्या है ना, इनके बीच पांच भाग है, इनके बीच क्या है, पांच भाग है। तब एक छोटे भाग का मान एक बट्टे पाँच डिग्री सेल्सियस होता है। तो एक छोटे भाग का मान क्या, मतलब एक भाग का मान कितना हो गया, एक बट्टे पाँच डिग्री सेल्सियस, अर्थात कितना हो जाएगा, को पाँच को भाग दीजिएगा एक से, को पाँच दूना दस हो गया, और एक है को दशमलव बैठाएंगे तब कटेगा, तो कितना हो गया, अर्थात 0.2 डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है, 0.2 डिग्री सेल्सियस। ये पूछा गया प्रश्न है और इम्पॉर्टेंट भी है, याद रखिएगा। और सेम ये आपका प्रयोगशाला तापमापी में भी इसी तरह सेम होता है, उसको मैंने लिखा नहीं है लेकिन उसमें भी ऐसे ही होता है। डॉक्टरी थर्मामीटर का उपयोग मानव शरीर का ताप मापने को छोड़कर किसी अन्य वस्तु का ताप मापने के लिए कभी मत कीजिए। थर्मामीटर को धूप, तथा आग के पास रखने से बचिए। अब थर्मामीटर को कभी धूप में मत रख दीजिएगा, आग में मत रखिएगा, ऐसा करने से टूट जाता है। ऐसा करने से क्या होता है, धूप और आग में रखिएगा तो टूट जाएगा। और पता नहीं पारा जो है बहुत खतरनाक चीज़ होता है, इसलिए उसे धूप और आग में मत रखिएगा, पारा बहुत खतरनाक चीज़ होता है। चलिए इसका कुछ हम सावधानियाँ देख लेते हैं जो सीटेट में पूछा गया प्रश्न है। यहाँ से भी पूछा गया था प्रत्येक साल, मतलब ऐसा नहीं है कि एक ही साल इसी से पूछा गया तीन चार प्रश्न, नहीं है, ऐसा नहीं है, एक साल एक क्वेश्चन, दूसरे साल अलग क्वेश्चन। चलिए डॉक्टरी थर्मामीटर पढ़ने के लिए आवश्यक सावधानियाँ, क्या क्या सावधानियाँ उसे हम लोग देख लेते हैं। एक सावधानी तो आपने ऊपर ही पढ़ा कि थर्मामीटर को धूप तथा आग से बचा के रखना चाहिए, नहीं तो ये क्या होता है, टूट जाता है। आगे देखते हैं कि इसका यूज करते समय क्या क्या सावधानियाँ रखना चाहिए। थर्मामीटर को उपयोग करने से पहले और उपयोग करने के पश्चात धोना चाहिए, करना चाहिए, उसे धोना चाहिए। धोने के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे ये भी तो ज़रूरी है। तो धोने के लिए किसी पूतिरोधी यानी एंटीसेप्टिक या उसे रोगाणुरोधक कहते हैं, घोल का उपयोग अच्छा रहता है, उसे धोइएगा तो अच्छा रहेगा। तो याद रखिएगा उसे क्या करते हैं हम लोग, धोते हैं। इसके बाद है सुनिश्चित कीजिए कि उपयोग से पहले पारे का तल 35 डिग्री सेल्सियस से नीचे है, यानी उसको उपयोग करते समय पहले देख लीजिएगा 35 डिग्री सेल्सियस से नीचे है, नीचे रहेगा तभी तो गर्म होकर ऊपर बढ़ेगा। पहले ही 108 तक लेके फ़ारेनहाइट में लेके गए हैं, यानी सैंतीस से या सैंतीस से ऊपर लेके चले गए हैं, तो फिर तो प्रॉब्लम ही होगा। तो उससे देखिए कि पारा नीचे है, नहीं नीचे रहता है तो उसको झाड़ के हम लोग नीचे करते हैं। अब इतना तेज मत झाड़िएगा कि जाके टकरा जाए किसी जगह, तो ये भी ध्यान रखिएगा। थर्मामीटर को पढ़ते समय पारे तल दृष्टि रेखा की सीध में होना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि ऐसे खड़ा करके, मतलब ऐसे करके खड़ा करके रखे हुए हैं, ऐसे मत रखिएगा, मतलब एकदम एक सीध में देखिएगा, एक बराबर सीध में होना चाहिए। पिक्चर हमने नहीं डाला है, लेकिन एक सीध में मीन्स एक लकीर में होना चाहिए। जैसे ये ऊपर वाला ब्लैक कलर का ये लकीर देख रहे हैं ना, ऊपर वाला, इस लकीर में ऐसे होना चाहिए। चलिए आगे इसमें पढ़ते हैं। अगला है थर्मामीटर का सावधानीपूर्वक उपयोग कीजिए, किसी कठोर वस्तु से टकराने पर यह टूट सकता है। तो थर्मामीटर का सावधानीपूर्वक उपयोग करना चाहिए और उसे किसी भी कठोर वस्तु से नहीं टकराने देना चाहिए। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है इसमें, थर्मामीटर का उपयोग करते समय इसे बल्ब से नहीं पकड़ना चाहिए। वही जो आगे में रहता है ना, जो हमने दिखाया था, यहाँ पे भी देख लीजिए जी, इसको मत पकड़ लीजिएगा, क्योंकि यही अंदर जाके यही ना पड़ता है आपको, यही पड़ता है जिसके कारण पारा ऊपर जाता है। तो इसको मत पकड़िएगा, आप इधर कहीं भी सिरा में, जैसे मैं यहाँ पिक्चर है यहाँ कहीं भी पकड़ सकते हैं, आगे वाला ये किक मत पकड़िएगा। तो ये हो गया आपका कौन सा थर्मामीटर, कि ये हो गया आपका डॉक्टरी थर्मामीटर। अब दूसरा थर्मामीटर के बारे में चर्चा करते हैं जिसका नाम है प्रयोगशाला तापमापी। प्रयोगशाला तापमापी का परिसर क्या होता है, तो 10 डिग्री सेल्सियस से लेकर 110 डिग्री सेल्सियस तक होता है। याद हो गया, 10 से लेकर 110। जीरो इधर भी है, जीरो उधर भी है, एक इधर भी है, एक उधर भी है, वहाँ दो ठो एक है, यहाँ देखिए एक एक है, यहाँ दो ठो एक है। कोई याद करने में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। यहाँ 10 है, उसको पढ़ते हैं 110।
आगे बढ़ते हैं। प्रयोगशाला तापमापी का उपयोग करते समय डॉक्टरी थर्मामीटर का पाठ्यांक लेते समय बरती जाने वाली सभी सावधानियों के अतिरिक्त, यानी जो भी ये बरते गए हैं सावधानी, इसके अतिरिक्त निम्नलिखित सावधानी भी बरती जानी चाहिए। कौन कौन सा है? तापमापी को ऊर्ध्वाधर रखना चाहिए, तिरछा नहीं। इसमें भी तापमापी को रखना चाहिए लेकिन ऊर्ध्वाधर रखना चाहिए, यानी खड़ा रखना चाहिए। क्या रखना चाहिए? खड़ा। जैसे में एक बर्तन है और बर्तन में आपको नापना है तो उसमें पानी है, तो पानी के लिए क्या रखेंगे? ऊर्ध्वाधर रखेंगे, यानी अंदर डालेंगे। तो अंदर डालने के लिए क्या होता है? वो ऊर्ध्वाधर होता है। ऊर्ध्वाधर उसको डालिएगा, तिरछा मत कीजिएगा, सीधा एक सीधे में रखिएगा। दूसरा, इसमें तापमापी का बल्ब चारों ओर से उस पदार्थ से घिरा होना चाहिए। तापमापी का बल्ब चारों ओर से उस पदार्थ से घिरा होना चाहिए जिसका ताप मापना है। जैसे जल का ही ताप मापना है तो चारों तरफ से उसको घिरा हुआ होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक हिस्सा घिरा हुआ थोड़ा सा पानी में डाल दिया, एक हिस्सा घिरा हुआ एक हिस्सा नहीं घिरा हुआ है, तो वो अच्छे तरीके से नहीं माप पाएगा। बल्ब बर्तन की दीवारों से नहीं छूना चाहिए। अब बल्ब जो है बर्तन की दीवारें पर मत चिपका दीजिएगा, बीच में लेके जाइएगा, आराम से लेके जाइएगा। और नीचे भी उसको टच नहीं करना चाहिए, ना दीवारों पर उसको टच करना चाहिए, बीच में होना चाहिए। यानी नीचे भी जाके, नीचे भी तो उसका दीवार होता है, तो नीचे भी नहीं टच होना चाहिए, दाएँ भी नहीं बाएँ भी नहीं। तो आराम से लेके जाइएगा, पानी में डूबा भी होना चाहिए अगर पानी का नापना है तो। ये सारी सावधानियाँ हैं जिससे आपको ध्यान से रखना चाहिए। अब दोनों में अंतर हम देख लेते हैं। तो पहला अंतर को उसका परिसर होता है, वो परिसर याद रखिएगा। इसके अलावा कौन-कौन सा अंतर है उसे हम देख लेते हैं। किसी प्रयोगशाला तापमापी द्वारा ताप का पाठ्यांक तभी नोट करना चाहिए जब उसका बल्ब जल या उस वस्तु में रखा गया है जिसका ताप मापना है। लेकिन डॉक्टरी थर्मामीटर में विभंग यानी कीक के कारण मुंह से बाहर निकाल कर देखते हैं, क्योंकि विभंग पारे के तल को अपने आप नीचे गिरने से रोकता है। अब देखिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है और सीटेट में पूछा जा सकने वाला ये प्रश्न है। पूछा ये जा सकता है कि डॉक्टरी तापमापी के बारे में तो जानते हैं कि आपने मुंह में लगाया, मुंह में निकाल के आप उंगली से ऐसे देखते हैं, ये किसके कारण होता है कि टेम्परेचर उसका नहीं गिरता है, तो ये होता है विभंग के कारण यानी किंग के कारण। ये देखिए, ये आगे वाला जो सिरा है ना ये, तो इसी के कारण ये होता है कि वो पारा पारा को नीचे गिरने नहीं देता, जहाँ है वहीं तक रहने देता है और मुंह से निकाल के आराम से हम लोग देख लेते हैं कि कितना टेम्परेचर है। लेकिन प्रयोगशाला तापमापी में ऐसा कुछ नहीं होता। प्रयोगशाला तापमापी में अगर आप उसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप उसी समय देखेंगे, यानी जब आप उसमें डाले हुए तभी, यानी डाला हुआ ही होना चाहिए, निकालते ही बाहर वो क्या हो जाता है, उसका पाठ्यांक नीचे गिरने लगता है। देखिए यही चीज़ लिखा हुआ, किसी प्रयोगशाला तापमापी द्वारा ताप का पाठ्यांक तभी नोट करना चाहिए जब उसका बल्ब जल या वस्तु में रखा गया है। जब उसका बल्ब होगा जल या वस्तु में रखा गया जिसका ताप मापना है तभी उसको देखना चाहिए, बाहर निकालेंगे तो फिर पाठ्यांक इधर से उधर हो जाएगा, गिर जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा। तो ये दोनों डिफरेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट डिफरेंस जरूर याद रखिएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अधिकतम न्यूनतम तापमापी, ये लेसन आपका सेवन में भी इसका इस्तेमाल होगा, जब मौसम के बारे में चर्चा करेंगे तो उसमें इस्तेमाल होगा। थोड़ा सा यहाँ जान लीजिए, मौसम की रिपोर्ट में दिए गए अधिकतम तथा न्यूनतम तापों की जानकारी देने के लिए अधिकतम न्यूनतम तापमापी का उपयोग किया जाता है। मौसम की रिपोर्ट में दिए गए अधिकतम और न्यूनतम तापों की जानकारी देने के लिए, यानी अधिकतम यानी कितना अधिक है उसका तापमान, कितना कम है, इसके लिए हम एक ही नाम दे दिए हैं, अधिकतम न्यूनतम तापमापी का उपयोग करते हैं। इसलिए इसका नाम दे दिया गया क्योंकि अधिक टेम्परेचर मापना हो तभी इसका इस्तेमाल करते हैं, न्यूनतम टेम्परेचर नापना है तो भी इसका इस्तेमाल करते हैं, तो इसीलिए इसका नाम ही नाम ही दे देते हैं अधिकतम न्यूनतम तापमापी। कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है, केवल समझते जाइए। इसके बाद है अंकीय तापमापी। अंकीय तापमापी नाम से स्पष्ट है, जिसमें अंक लिखा हो, डिजिट लिखा हो, उसी को हम लोग कहते हैं अंकीय तापमापी। इंग्लिश में भी उसका वही नाम है, डिजिट से डिजिटल बन गया है थर्मामीटर, उसका अंग्रेजी में नाम है। तापमापी मतलब थर्मामीटर अंग्रेजी नाम। पारा एक विषाक्त पदार्थ है और यदि तापमापी टूट जाए तो इसका निपटान अत्यंत कठिन है। पारा क्या है, एक विषाक्त, हमने पहले भी बताया था स्टार्टिंग में, ये एक विषाक्त पदार्थ है, यदि तापमापी टूट जाए तो इसका निपटान अत्यंत कठिन है, बहुत कठिन है इसका। आजकल अंकीय तापमापी यानी डिजिटल थर्मामीटर उपलब्ध होता है जिसमें पारे का उपयोग नहीं होता है। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपसे पूछा जा सकता है कि क्या ऐसा भी कोई तापमापी है या थर्मामीटर है जिसमें पारे का इस्तेमाल नहीं होता है। ऑप्शन दे देगा, ये थर्मामीटर वो थर्मामीटर, पांच वो ऑप्शन जो भी चार, तीन तो ऑप्शन जो भी मर्जी वो दे देगा, चौथा आपका होगा अंकीय तापमापी या डिजिटल थर्मामीटर। तो आपको टिक इसी को करना है जिसमें पारे का उपयोग नहीं होता। ये क्यों आया, क्योंकि पारे का अगर तापमापी टूट जाता है तो पारे का निपटान अत्यंत कठिन है और पारा क्या है, एक विषाक्त पदार्थ है, इसलिए इसका उपयोग हम शुरू करते हैं। ये भी पूछा गया शायद प्रश्न नहीं है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है। अगर इस लेसन से उन्हें प्रश्न पूछना होगा तो ये पूछ सकते हैं। अगर 2018 का देखा जाए प्रश्न तो उसमें पेपर वन में पूछा जा सकता है प्रश्न, अगर उसी रूल को ये फॉलो करते हैं तो, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब पेपर टू तो भाई उसी के लिए तो पढ़ाया जा रहा है ये चीज़। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऊष्मा का हस्तांतरण जो नेक्स्ट हम लोग का टॉपिक था, जो हमने बताया था कि पहले हम मापेंगे फिर हस्तांतरण कैसे एक दूसरे में जाता है। हस्तांतरण मीन्स क्या हो गया, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना, हस्तांतरित करना, एक जगह से दूसरे जगह जाना, यही हस्तांतरण। जी में भी हस्तांतरण है, एक बार देख लीजिएगा, उससे भी प्रश्न एक दो बार पूछा गया है।
यहाँ है ऊष्मा का हस्तांतरण। ऊष्मा का हस्तांतरण यानी एक दूसरे से दूसरे जगह कैसे जाता है। ऊष्मा गर्म वस्तुओं से ठंडी वस्तुओं की ओर हस्तांतरित होती है। ऊष्मा कैसे हस्तांतरित होती है? तो गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर हस्तांतरित होती है। जो भी आपका गर्म है उसी से वो ठंडी वस्तु के लिए के तरफ जाती है। ऊष्मा का हस्तांतरण तीन प्रक्रमों चालन, संवहन और विकिरण द्वारा होता है। यहीं पे हम आपको स्पष्ट कर देते हैं, चालन और संवहन में क्या होता है ना, चालन और संवहन में इन्हें माध्यम की ज़रूरत पड़ती है, यानी किसी न किसी माध्यम से ये जाएगा। लेकिन विकिरण में किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जैसे सूरज का प्रकाश मेरे पास आता है, आप कहेंगे कि उसमें वायु होता है तभी प्रकाश आता है, जी नहीं, बहुत जगह ऐसे भी स्थान से सूरज का प्रकाश गुजरता है जहाँ वायु नहीं होती है, तो किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती है विकिरण में। दो दो में माध्यम की आवश्यकता पड़ती है, चालन और संवहन में। साथ में ये भी बता दूं, चालन किस में होता है? चालन जब भी चर्चा होगी ठोस की चर्चा होगी और गैस और द्रव की चर्चा होगी तो संवहन की चर्चा होगी। चलिए हम बात करते हैं, आगे टॉपिक बढ़ाते हैं। चालन के बारे में हम जानते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको समझना भी चाहिए। यह प्रक्रम जिसमें ऊष्मा वस्तु के गर्म सिरे से ठंडे सिरे की ओर हस्तांतरित होती है, गर्म सिरे से कहाँ हस्तांतरित होती है? ठंडे सिरे की तरफ हस्तांतरित होती है, तो उसे चालन कहते हैं। उसे क्या कहते हैं हम लोग? चालन कहते हैं। चालन मीन्स चल के जाना, एक तरह से याद रखिए चल के जा रहा है। देखिए कैसे जा रहा है इसमें। जो पदार्थ अपने से होकर ऊष्मा को आसानी से जानते हैं ऊष्मा का चालक कहलाते हैं। यानी चालक उसे कहेंगे जो अपने से ऊष्मा को ले आसानी से जाने देते हैं, उसे ऊष्मा का चालक कहते हैं। जैसे एल्युमिनियम, आयरन यानी लोहा तथा कॉपर यानी तांबा। जो पदार्थ अपने से ऊष्मा को आसानी से नहीं जाने देते उन्हें ऊष्मा का कुचालक कहते हैं। उससे क्या कहेंगे? ऊष्मा का हम लोग कुचालक। कुचालक शब्द के लिए एक और इन्होंने इस्तेमाल किया है ऊष्मारोधी। और क्लास एट में भी एक और शब्द यूज हुआ है जो CTET 2018 में भी प्रश्न पूछा गया है, तो उसे भी एक बार जरूर देख लीजिएगा। नहीं तो CTET 2018 के लिए हमने कुछ वीडियोस बनाए थे क्लास एट का, उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। पूरा शुरू से अंत तक पूरा चैप्टर पढ़ा दिया गया। हाँ, लेंदी है थोड़ा वीडियो क्योंकि लंबे लंबे वीडियो हैं, ढाई घंटे का भी उसमें वीडियो है तो, लेकिन देख जरूर लीजिएगा। एक बार देखना है, थोड़ा सा आधा घंटा देखिएगा, फिर आधे घंटे देखिएगा, फिर आधे घंटे देखिएगा, लेकिन देख जरूर लीजिएगा। वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, उसमें भी चर्चा इसके बारे में की गई है कि उसके लिए कौन सा शब्द यूज होता है, और CTET 2018 में वो प्रश्न पूछा भी गया था। तो यहाँ थे हम लोग। जो पदार्थ अपने से होकर ऊष्मा को आसानी से नहीं जाने देते उन्हें ऊष्मा का कुचालक कहते हैं। जैसे प्लास्टिक तथा लकड़ी, ये ऊष्मा को अपने से जाने नहीं देते हैं, इसलिए इन्हें कुचालक कहते हैं। कुचालकों को ऊष्मारोधी भी कहते हैं। ठोसों में ऊष्मा प्राय चालन प्रक्रम द्वारा हस्तांतरित होता है। ठोस में क्या होता है, प्राय किस विधि द्वारा होता है, किस प्रक्रम द्वारा होता है, तो ये चालन द्वारा होता है हस्तांतरित ऊष्मा का। अब एक और प्रश्न पूछा गया था कि जो ईंट देख रहे हैं ना, तो यहाँ पे एक रड लगा दिया गया, किसी भी तरह का लोहा का, एल्युमिनियम का, किसी भी तरह का कॉपर वगैरह, किसी भी तरह का ये धातु की पट्टी लगा दी गई है। और ऊष्मा का हस्तांतरण के बारे में अध्ययन में ये पूछा गया था कि अगर हम वहाँ मोमबत्ती लगा दें तो कौन सा पहले, कौन सा पहले नीचे के तरफ, ये है क्या है, ये है मोम, ये जो का उजला उजला हल्का दिख रहा है ना, ये मोम लगाया गया, वो कौन सा मोम पहले गिरेगा ये पूछा गया था। तो जो नज़दीक वाला है ना, देखिए वही गिर रहा है, उसके बाद दूर वाला देखिए एक बूंद गिरने की आशा रख, मतलब अब गिरेगा और बाकी सब जैसे है वैसे ही है। तो पहले कौन गिरा था, नज़दीक वाला गिरेगा। तो सबसे पहले नज़दीक पहुँचेगा, फिर दूर पहुँचेगा, फिर दूर पहुँचेगा। ये तो अपने कंसेप्ट पर भी डिपेंड करता है। तो ये पूछा भी गया था, बहुत आसान सा क्वेश्चन था, लेकिन इसी में कुछ लोग फंस भी जाते हैं। तो आराम से कंसेप्ट क्लियर रखिएगा कि वो जाएगा कैसे, तो चल के जाता है, चालन द्वारा कैसे जाता है, चल के जाता है, पैर रखेगा, वो पहला पैर कहाँ बढ़ाइएगा, स्टार्टिंग में बढ़ाइएगा, फिर ना लास्ट तक जाइएगा। उसी तरह इसमें भी चल के जाता है चालन द्वारा, पहला यहाँ गर्म हुआ तो फिर नज़दीक में जाएगा, तो फिर उसके बाद अगला कदम बढ़ाएगा, फिर उसके बाद अगला कदम बढ़ाएगा, इसी तरह से चालन होता है। अब चलते हैं अगले टॉपिक पे, संवहन। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जल तथा वायु ऊष्मा के कुचालक या ऊष्मारोधी, ऊष्मा के ये कुचालक या ऊष्मारोधी हैं। जब जल को गर्म करते हैं तो ज्वाला के पास का जल गर्म हो जाता है। जब जल को गर्म करते हैं तो ज्वाला के, जहाँ ज्वाला लगता है, यानी मान लीजिए पानी रखे हैं, आप प्रैक्टिकल रूप में भी देख भी लीजिएगा, पानी रखे हुए हैं और नीचे से आप गैस या किसी भी चीज़ से उसे जला रहे हैं, तो जहाँ ज्वाला जाता है ना वहीं पे पानी गर्म होता है। और गर्म होता है ना, कोई भी चीज़ गर्म होता है तो ऊपर उठता है। देखिए आगे इस, इसी में वैसे ही कहानी होगी। तो ज्वाला के पास जल गर्म होता है, गर्म जल ऊपर उठता है। गर्म जल क्या होगा, जैसे ही गर्म होगा वो ऊपर उठेगा। ये जाहिर सी बात है, हमेशा कंसेप्ट क्लियर रखिएगा कि जब भी जल गर्म होगा तो वो ऊपर उठेगा, और नहीं क्लियर होता तो हम आपको बता देते हैं। आपने देखा हो ना वर्षा कैसे होता है, तो आप कहिएगा कि सर वर्षा होता है, सूरज का प्रकाश आता है, वो एब्जॉर्ब करता है पानी को, तो पानी कैसे एब्जॉर्ब होता है, गर्म होता है, गर्म होता है तो डायरेक्ट ऊपर जाता है, ऊपर से फिर वही पानी बरस जाता है, यही होता है ना। तो ठीक इसमें भी है, वही कंसेप्ट यहाँ भी रखिए कि पानी को हम गर्म किए तो क्या हुआ, ऊपर उठेगा। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें उठता है, इस गर्म जल के आसपास का ठंडा जल उसका स्थान लेने के लिए आ जाता है। अब मान लीजिए कि जल क्या हुआ, गर्म हुआ, गर्म हुआ तो ऊपर उठा, तो बाकी सब वहाँ खाली स्थान तो रहेगा नहीं क्योंकि पानी तो उतना ही है, तो बाकी जो ठंडा पानी है ना वो आएगा। अब फिर यही प्रक्रिया चलती रहती है, यही प्रक्रिया होता रहता है। ठंडा जल उसका स्थान लेने के लिए आ जाता है, फिर जल भी गर्म होकर ऊपर उठता है, जो भी जल आया वो भी गर्म होकर ऊपर उठता है तथा आसपास के जल फिर उसका स्थान लेने आ जाता है। यानी गर्म होगा ऊपर उठेगा, फिर दूसरा जल आ जाएगा उसके बदले, फिर गर्म होगा वो ऊपर उठेगा, फिर उसके स्थान पर दूसरा जल आ जाता है।
फिर उसके स्थान पे आ जाता है। यह प्रक्रिया तब तक चलती रहती है जब तक कि सारा जल गर्म ना हो जाए, और यह प्रक्रिया तब तक चलती रहेगी जब तक सारा पानी क्या हो, सारा जल गर्म ना हो जाए। ऊष्मा हस्तांतरण की इस विधि को संवहन कहते हैं। इस विधि को क्या कहते हैं हम लोग? संवहन का, यानी ऊपर जा रहा, फिर आसपास का जो भी ठंडा पानी है वो आ गया, फिर इसको भी गर्म किया, फिर ऊपर गया, फिर जो भी ठंडा पानी है उसका स्थान लेने के लिए आ जाता है। द्रव और गैस में ऊष्मा संवहन के प्रक्रम द्वारा हस्तांतरित होती है। द्रव और गैस में जब भी प्रश्न पूछे किसके, मतलब द्रव और गैस में आ, किस प्रक्रम द्वारा ऊष्मा का हस्तांतरण होता है, तो संवहन प्रक्रम के द्वारा ऊष्मा का हस्तांतरण होता है। याद रखिएगा, किसमें किसमें? द्रव और गैस दोनों में। कभी भी गैस को विकिरण से मत जोड़िएगा, संवहन से जोड़िएगा, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं, वायु में संवहन कैसे होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और इसी टॉपिक में नीचे में समुद्र समीर और थल समीर के बारे में चर्चा है, जो सीटेट में दो बार प्रश्न, दो या तीन बार प्रश्न पूछा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऊष्मा के स्रोत के पास की वायु गर्म होकर ऊपर उठती जाती है। इस प्रक्रम या इस प्रकार यह वायु भी गर्म हो जाती है। ऊष्मा के स्रोत के पास की वायु गर्म होकर ऊपर उठती है, इस प्रकार यह वायु भी गर्म हो जाती है। यह प्रक्रिया चलती रहती है। वायु में भी सेम होता है, गर्म होगा ऊपर उठेगा, बदले में दूसरा वायु आएगा वो भी गर्म होगा ऊपर उठेगा, सेम प्रक्रिया चलती रहती है। अर्थात ऊपर की ओर की वायु संवहन द्वारा गर्म होती रहती है, यानी ऊपर की जो भी वायु होगी संवहन द्वारा वो गर्म होते रहता है। इसलिए से ऊपर का हाथ गर्मी अनुभव करता है। देखिए इस तरह का आप प्रैक्टिकल भी कर सकते हैं। मोमबत्ती ले लीजिएगा, एक दाहिने या बाएं साइड में हाथ लगाइएगा, एक ऊपर हाथ लगाइएगा और अनुभव कीजिएगा गर्मी कहाँ हो रहा है। तथापि पार्श्व यानी जो बगल का है कि वायु संवहन द्वारा गर्म नहीं होती है, इसलिए यह वायु उप लौ या वायु लौ के ऊपर की वायु जैसा गर्म नहीं लगती है। तो हम ऊपर रखते हैं ना हाथ, वो गर्म अनुभव करता है, दाएं बाएं जिधर भी रखते हैं वो गर्म अनुभव नहीं करता है। क्यों नहीं? क्योंकि जो भी गर्म होता है वो ऊपर उठता है, ऊपर हमको ज़्यादा गर्मी महसूस होती है। तो वायु में संवहन सेम होता है, भी सेम होता है। तो दोनों हमने आपको समझा दिया, द्रव और गैस दोनों के बारे में। अब चलिए सबसे इंपॉर्टेंट समुद्र समीर के बारे में चर्चा कर लेते हैं, उसके बाद विकिरण के बारे में चर्चा करेंगे। समुद्र समीर, दिन के समय स्थल, धरती या थल जिसे कहते हैं, जल की अपेक्षा शीघ्र गर्म होता है। अब एक और कहानी यहाँ पे थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ, कॉन्सेप्ट क्लियर करता हूँ, फिर इसको हम पढ़ाते हैं। होता क्या है कि दिन के समय क्या होता है ना कि जो ज़मीन होता है ना जल्दी गर्म हो जाता है। दिन के समय थल जो होता है, थल मतलब एक तरह से ठोस समझिएगा, ठोस क्या होता है ना जल्दी गर्म हो जाता है। पानी क्या होता है ना, यानी समुद्र क्या होता है लेट से गर्म होता है।
और रात में वही चीज़ होता है, जो देर से गर्म होगा तो वो जाहिर सी बात है क्या देर से ठंडा भी होता है। क्लियर हुआ? जो देर से गर्म होगा तो जाहिर सी बात है ठंडा भी देर से होगा। यानी समुद्र रात में क्या होता है, समुद्र का पानी देर से ठंडा होता है और जो चीज़ जल्दी गर्म हो जाता है ना वो जल्दी ठंडा भी हो जाता है। जैसे हम खाने पे बता रहे हैं आपको, खाने का कंसेप्ट क्लियर कर देते हैं। जैसे में कुछ वो कढ़ाई होता है ना, कढ़ाई वो कुछ कढ़ाई ऐसे भी होते हैं ना, इसमें शायद एक क्वेश्चन भी है, होना चाहिए एक। कुछ कढ़ाई ऐसे होते हैं ना कि उसको डालते ही तुरंत गर्म हो जाता है, सब्जी जल जाता है और तुरंत वो ठंडा भी हो जाता है, तो लोग कहते हैं कि ये कढ़ाई अच्छा नहीं है। वही कुछ कढ़ाई ऐसे होते हैं ना जो मोटे दल के होते हैं, चाहे किसी और क्वालिटी का होता है, यानी स्टेनलेस स्टील वगैरह ना हो के तांबे का परत वगैरह लगा हुआ होता है, तो उसको लगाते हैं कि सब्जी अच्छे तरीके से बनता है। क्यों? क्योंकि वो देर से गर्म होता है और देर से ठंडा होता है। ठीक वही कंसेप्ट यहाँ पे भी है। यही कंसेप्ट है कि जो पानी होता है ना वो देर से गर्म होता है और देर से ठंडा होता है। और ज़मीन ठीक समझिए वो स्टेनलेस स्टील है, ज़मीन तुरंत गर्म होता है तुरंत ठंडा भी हो जाता है। यही चीज़ यहाँ पे कंसेप्ट बैठाया गया है और इसी से बहुत ही अच्छी एक परिघटना होती है जो जिसका लोग लुत्फ़ उठाते हैं और शाम के समय भी आप लोगों को देखेंगे कि वहाँ मस्ती करते हुए दिखाई देंगे वहाँ पे। यानी जो बीच वगैरह पे क्यों जाते हैं शाम के समय, इसी का अनुभव करने के लिए जाते हैं, देखने के लिए। दिन के समय स्थल जल की अपेक्षा शीघ्र गर्म होता है, कहानी वही है, जल की अपेक्षा स्थल क्या हो जाएगा, शीघ्र गर्म हो जाएगा। और स्थल के ऊपर की वायु गर्म होकर ऊपर उठती है, ये तो पहले से कंसेप्ट क्लियर है कि जैसे गर्म होगा वो ऊपर उठता है। इसका स्थान लेने के लिए समुद्र की ओर से ठंडी वायु स्थल की ओर बढ़ती है। अब ये गर्म हो रहा है स्थल ना, तो समुद्र की तरफ से ठंडी हवा आएगी उसका स्थान लेने के लिए, क्योंकि उधर ठंडा है तो ठंडा की तरफ से वो आएगी। आपने देखा भी होगा ना, जब फिल्म वगैरह बनता है ना तो फिल्म में घर जब खरीदना होता है ना, तो दिखाता है कि बहुत सुंदर पानी का मतलब नज़ारा है उधर, देखिए समुद्र से समुद्र दिखाई देता है। तो लोग कहते हैं कि समुद्र का नज़ारा देखने के लिए, नज़ारा देखने के लिए खिड़कियाँ वहाँ नहीं बनती हैं, वहाँ ठंडी हवा के लिए बनती है, बहुत ही ठंडी हवा दिन को मिलती है उन्हें, इसीलिए वो समुद्र की तरफ से मतलब खिड़की वगैरह बना के रखते हैं ताकि हवा उसे ठंडी ठंडी दिन को मिले। वही चीज़ यहाँ पे भी है, स्थल के ऊपर से वायु गर्म को ऊपर उठती है, इसका स्थान लेने की समुद्र की ओर से ठंडी वायु स्थल की ओर बढ़ती है। चक्र को पूरा करने के लिए स्थल की ओर से गर्म वायु समुद्र की ओर बढ़ती है और गर्म वायु समुद्र की तरफ जाएगी और ठंडी वायु उधर से आएगी। समुद्र की ओर से आने वाली वायु को समुद्री समीर कहते हैं और समुद्र की ओर से जो वायु आएगी उसे समुद्री समीर कहेंगे। अर्थात समुद्री समीर दिन में बहती है और समुद्र की ओर से आने वाली वायु होती है और समुद्र की आने वाली वायु होती है। समुद्र समीर की ठंडी वायु का लाभ उठाने के लिए तटीय क्षेत्रों में भवनों में खिड़कियों खिड़कियां समुद्र की ओर बनाई जाती है। इसीलिए हम पहले भी बता दिए कि उसका लाभ उठाने के लिए तटीय क्षेत्रों में क्या होता है, भवनों में खिड़कियां समुद्र की ओर बनाई जाती हैं। अब इतना कुछ समझाने के बाद कुछ याद तो होना ही चाहिए, तो याद इसमें क्या रखिएगा, समुद्र समीर मतलब क्या, समुद्र से बहने वाली हवा किधर बहेगी, कि थल की ओर बहेगी। क्लियर हो गया। समुद्र समीर मतलब क्या, समुद्र से बहेगी हवा थल की ओर जो जाएगी, और ये कब होता है, वो दिन में होता है। बस यही दो लाइन याद करना है, इससे अधिक नहीं याद करना, बाकी सब कंसेप्ट में याद रखिएगा। जब भी समुद्र समीर की बात करेंगे वो दिन में होती है और समुद्र के तरफ से हवा बहती है थल के तरफ। अब थल समीर ठीक उसका अपोजिट होता है, एक याद हो गया कि दूसरा ऑटोमेटिक याद हो जाना चाहिए। रात को बहेगा और किधर से बहेगा, तो थल से समुद्र की तरफ बहेगा। चलिए इसे भी एक बार याद करा देते हैं, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। समुद्र का जल स्थल की अपेक्षा धीमी गति से ठंडा होता है। समुद्र का जल क्या होता है, स्थल की अपेक्षा धीमी गति से ठंडा होता है, इसलिए स्थल की ओर से ठंडी वायु समुद्र के बहती है। स्थल की ओर से क्या होती है, ठंडी वायु समुद्र की ओर बहती है, यह थल समीर कहलाती है। क्या कहलाती है, थल समीर कहलाती है। अर्थात थल समीर रात में बहती है और समुद्र की ओर बहती है। थल समीर क्या होता है, रात में बहती है और किधर बहती है, समुद्र की ओर बहती है। को किधर से किधर बहती है, को थल से, थल पहले लिखा है तो थल पहले यूज कीजिए, थल समीर के बारे में पूछ रहा है तो थल पहले यूज कीजिए। थल से बहती हुई समुद्र की तरफ वायु जाती है, उसे थल समीर कहते हैं। कब होता है, रात में होता है। कंसेप्ट क्लियर, याद भी हो गया। हमें लगता है कि अगर सीटेट में ये प्रश्न आ जाएगा तो छोड़िएगा नहीं, जैसे जिस तरीके से वो पूछ ले। अब यहाँ चलते हैं, विकिरण के बारे में चर्चा कर लेते हैं। विकिरण क्या होता है, चालन अथवा संवहन दोनों प्रक्रमों में ऊष्मा का। अच्छा, एक और क्वेश्चन हमको याद आ रहा है जो सीटेट के NCERT बुक में भी है। हम अपने घरों को ठंडा या गर्म रखने के लिए कोयला या लकड़ी जैसे ईंधन अथवा विद्युत का उपयोग करते हैं। मान लीजिए अपने घर को ठंडा गर्म रखने के लिए किसका उपयोग करते हैं, कोयला या लकड़ी का, लकड़ी जैसे ईंधन का उपयोग करते हैं, नहीं तो विद्युत का उपयोग करते हैं, जिसे अभी बहुत सारे लोग हीटर वगैरह के नाम से भी जानते हैं, उसका उपयोग करते हैं हम लोग। क्या ऐसे भवन बनाना संभव है जिन पर बाहर की गर्मी या सर्दी का कोई प्रभाव नहीं पड़े? क्या ऐसा भी भवन बन सकता है जिससे बाहर की गर्मी या सर्दी का कोई प्रभाव नहीं पड़ता हो? भवन की बाहरी दीवार को यदि ऐसा बनाया जाए, उसके बीच में वायु की एक परत बंद हो जाए, यानी एक बीच में एक वायु की परत बंद हो जाए, ऐसा कोई भवन बनाया जा सकता है? क्या ऐसा संभव है? जी हाँ, ऐसा संभव किया जा सकता है। ऐसा करने की एक विधि है कि भवन निर्माण में खोखली ईंटों का उपयोग किया जाए जो आजकल उपलब्ध है। खोखली ईंटों का क्या किया जाए, उपयोग किया जाए जो आजकल उपलब्ध है। इससे क्या होगा, एक बीच में वायु की परत बंद हो जाएगी, जिससे क्या होगा, मतलब गर्मी और सर्दी का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा।
तो ये चीज़ याद रखिएगा, थोड़ा सा कंसेप्ट था जो क्लियर हो गया, जो आपको आगे इसी लाइन में नहीं, इसमें हमने नहीं नोट किया, थोड़ा सा था तो हम सोचे कि आपको ऐसे बता देंगे। चलिए विकिरण के बारे में चर्चा कर रहे थे। चालन अथवा संवहन दोनों प्रक्रमों में ऊष्मा हस्तांतरण के लिए माध्यम आवश्यक है। दोनों में क्या है, चालन और संवहन के लिए माध्यम क्या हो सकता है, इसमें नहीं है। सूर्य से हम तक ऊष्मा कैसे पहुंचती है, कभी आपने सोचा है सूर्य से ऊष्मा हम लोगों के पास कैसे पहुंचती है? कैसे देखते हैं कि धूप निकला हमको गर्मी होना महसूस हो गया, गर्मी का सीजन आ भी गया, बहुत ठंडा लगना शुरू भी हो गया है, तो कैसे? तो चूंकि पृथ्वी तथा सूर्य के बीच के अधिकांश स्थान में कोई माध्यम नहीं है, जैसे वायु नहीं है, जैसे क्या वायु नहीं है, अतः सूर्य से हम तक ऊष्मा एक अन्य प्रक्रम द्वारा आती है, जिसे क्या कहते हैं हम लोग, विकिरण कहते हैं। अर्थात सूर्य से हम तक ऊष्मा विकिरण द्वारा पहुंच जाती है, विकिरण द्वारा हमारे पास पहुंच जाती है सूर्य से ऊष्मा। इसके अलावा भी तापक यानी हीटर से भी हम ऊष्मा वैसे ही लेते हैं, जैसे हीटर रखा हुआ है और उससे हम आग सेकते रहते हैं, हाथ सेकते रहते हैं, तो हीटर से भी ऊष्मा हम लोग वैसे ही लेते हैं। तो ये दो तरह के एग्जाम्पल दिए थे बुक में, तो इसे याद रखिएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, हल्के रंग के कपड़े गहरे रंग के कपड़े के बारे में जानते हैं। सबसे पहले हल्के रंग के कपड़े के बारे में जान लेते हैं। हल्के रंग के कपड़े उसमें विकिरणों के अधिकांश भाग को परिवर्तित कर देते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है। ये करते क्या हल्के रंग के कपड़े। अब हल्के रंग के कपड़े में कौन सा, वाइट वाला हल्का रंग का होता है, गाढ़ा रंग कौन सा, जैसे काला रंग, लाल रंग, ये सब क्या है, गाढ़ा रंग है। तो गाढ़ा रंग ठीक अपोजिट होता है हल्का रंग, वो क्या करता है, प्रकाश के अधिकांश भाग को परिवर्तित कर देता है। विशेष रूप से वाइट कलर का जो शर्ट होता है ना, वो देखिएगा गर्मी के मौसम में बहुत ज़्यादा वाइट पहना जाता है। क्यों पहना जाता है गर्मी के मौसम में? क्योंकि वो पहनने के बाद वो प्रकाश बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं करता है, वो रिफ्लेक्ट कर देता है, मतलब प्रकाश आया परिवर्तित करके भेज देता है, जिसके कारण हमें गर्मी कम लगता है। वही चीज़ लिखा है, हल्के रंग के कपड़े उसमें विकिरणों के अधिकांश भाग को परिवर्तित कर देते हैं, इसलिए गर्मी में हमें हल्के रंग के वस्त्र अधिक आरामदेह लगते हैं, जैसे में वाइट कलर का। अगला है गहरे रंग के कपड़े। सर्दियों में ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखते हैं, इसका कारण यह है कि ऊन ऊष्मारोधी है, ऊन क्या है, ऊष्मारोधी है, तथा इसके रेशों के बीच वायु फंसी यानी ट्रैप होती है। यह वायु हमारे शरीर की ऊष्मा को ठंडे प्रवेश की ओर विकृत होने से रखती है। ये क्या करती है, यह वायु हमारे शरीर की ऊष्मा को ठंडे प्रवेश से विकृत होने से रोकती है, अतः हमें उष्णता का अनुभव होता है। एक मोटे कंबल की तुलना में एक के ऊपर एक जुड़े दो पतले कंबल ज़्यादा गर्मी देंगे, ज़्यादा गर्म रखेंगे। ये भी शायद सीटेट में पूछा गया प्रश्न है। मतलब एक मोटा कंबल है उससे ज़्यादा गर्मी मिलेगा कि दो पतले पतले कंबल से, दो पतले पतले कंबल से ज़्यादा गर्मी मिलेगा, क्योंकि बीच में वायु का एक ट्रैप बन जाता है, यानी उसमें वायु चला जाता है, जिसके कारण हमें ठंडी का महसूस कम होता है, ठंडा कम लगता है। तो ये भी आप याद रखिएगा। साथ में अगर दूसरा मतलब और भी इसमें NCERT बुक में कुछ लेसन है जिसमें बताया गया कि गहरे रंग के कपड़े कौन से होते हैं, काले होते हैं। इसके साथ भी बताया गया आपका सोलर कुकर के बारे में, को सोलर कुकर में जो ऊपरी भाग होता है ना वो काले रंग से रंग दिया जाता है ताकि वो सूर्य के प्रकाश को ज़्यादा ऑब्जर्व करे और नीचे खाना अच्छे तरीके से बन जाता है। तो ये सारे चीज़ हैं गहरे रंग के मतलब कपड़े के बारे में और गहरे रंग के कपड़े के बारे में और काले हल्के रंग के कपड़े के बारे में। चलिए इसमें एक और पॉइंट लिखा हुआ था सेल्सियस स्केल के बारे में कि सेल्सियस स्केल का कंसेप्ट कैसे आया, किसने खोजा, इनका नाम भी याद होना चाहिए। चलिए याद करवा देते हैं आपको। सेल्सियस स्केल की अभिकल्पना स्वीडन के, अब सौ से सेल, सेल्सियस सौ से स्वीडन के खगोल शास्त्री थे, इसमें भी सौ होगा, यानी चारों तरफ सौ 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 होगा तो समझ जाइए सेल्सियस से संबंधित है। तो सेल्सियस स्केल की अभिकल्पना स्वीडन के खगोल शास्त्री एंडर्स एंडर्स सेल्सियस ने उन्नीस सत्रह सौ बयालीस में की, सॉरी सत्रह सौ बयालीस में किसने किया? तो सेल्सियस स्केल का खोज अभिकल्पना स्वीडन के खगोल शास्त्री एंडर्स, देखिए इसमें भी एंडर्स में भी सौ है और सेल्सियस इसका नाम भी था, एंडर्स सेल्सियस, अपने ही नाम पे ही उन्होंने रख दिया सेल्सियस। देखिए कोई भी नाम ना दो तरीके से पढ़ते हैं, एक तो उनके नाम पे पड़ जाता है, यानी जो उनका नाम था मनोवैज्ञानिक का, सॉरी वैज्ञानिक का, तो उन्हीं के नाम पे पड़ जाता है। जैसे इनका नाम था एंडर्स सेल्सियस, उन्हीं के नाम पे पड़ गया सेल्सियस इसका स्केल। नहीं तो जो काम हम कर रहे होते हैं उसी तरह, जैसे अधिकतम न्यूनतम तापमापी, वही काम करना है इसीलिए उसका नाम पड़ेगा। वो दो तरीके से पढ़ते हैं, या तो तोड़ के समझिए, नहीं तो समझिए उसके वैज्ञानिक का नाम है, उनके जिन्होंने वो चीज़ लेके आया है कंसेप्ट उन्हीं पे है। तो ये इनके नाम पे है, एंडर्स सेल्सियस उनका नाम था। सत्रह सौ बयालीस में ये अभिकल्पना उन्होंने दी। कहाँ के रहने वाले थे? तो ये स्वीडन के रहने वाले थे। नाम भी याद हो गया होगा, सौ इसमें भी है और सौ सेल्सियस में भी है। अनोखी बात यह है, यह थी कि उन्होंने जल का क्वथनांक उबलने का ताप जीरो डिग्री सेल्सियस तथा हिमांक जलने का ताप हंड्रेड डिग्री सेल्सियस निर्धारित किया। इन्होंने ठीक उल्टा कर दिया था, कहा था कि जीरो डिग्री सेल्सियस पे जल उबलता है और हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे वो क्या हो जाता है, हिमांक हो जाता है, यानी जम जाता है। लेकिन बाद में ये क्रम ठीक उलट दिया गया, तथापि इस क्रम को बहुत शीघ्र ही उलट दिया गया। अब चलिए कुछ प्रश्न उत्तर हैं उसे देख लेते हैं। पूरा लेसन समाप्त हो चुका है। प्रश्न उत्तर में देखा जाए तो रिक्त स्थानों की सबसे पहले पूर्ति करते हैं। कोई वस्तु कितनी गर्म है इसकी जानकारी डैश डैश से प्राप्त होती है। किससे प्राप्त होती है? को ताप से प्राप्त होती है, यानी तापमान से हमें प्राप्त होती है। उबलते हुए पानी का तापमान डैश डैश तापमापी से नहीं किया जा सकता है। तो याद रखिए किससे नहीं कर सकते हैं, डॉक्टरी थर्मामीटर वहाँ पे मत लगा दीजिएगा, नहीं तो बन जाएगा प्रॉब्लम, फट उठ जाएगा वहीं पे वो। ताप को डिग्री सेल्सियस में मापते हैं, यहाँ सेल्सियस भरा जाएगा। बिना किसी माध्यम द्वारा ऊष्मा हस्तांतरण के प्रक्रम को क्या कहते हैं? तो उसे कहेंगे विकिरण कहेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, नोट कर लीजिएगा अगर बुक में नोट करते हैं तो।
स्टील की एक ठंडी चम्मच गर्म दूध के प्याले में रखी गई है। यह अपने दूसरे सिरे तक, यानी स्टील के दूसरे सिरे तक ऊष्मा का हस्तांतरण क्या कहलाएगा? वो स्टील क्या है? एक ठोस है, वो दूसरे सिरे तक कैसे जाएगा? देखिए दूध, दूध क्या है? वो ये लिक्विड है, यानी आपका द्रव है। तो द्रव में क्या होता है? संवहन होता है। लेकिन पूछ किसका रहा है? तो स्टील का पूछ रहा है कि स्टील के दूसरे सिरे पे कैसे जाएगा? कोई स्टील के दूसरे सिरे पर कैसे जाएगा? चल के जाएगा ना, एक एक खंदा घसकते घसकते जाएगा, तो ये चालन द्वारा जाएगा। क्लियर हो गया कंसेप्ट। अगला क्वेश्चन है, यानी अगला फिल इन दी ब्लैंक्स है। हल्के रंग के वस्त्रों की अपेक्षा डैश डैश रंग के वस्त्र ऊष्मा का अधिक अवशोषण करते हैं। तो कौन होगा? हल्के रंग के अपेक्षा काले रंग के वस्त्र, जो गहरे रंग के वस्त्र होते हैं वो क्या करते हैं? ऊष्मा का अधिक अवशोषण करते हैं, ऑब्जर्वेशन करते हैं। चलिए इसको क्या करना है? मिलाना है। तो चलिए इसको मिला देते हैं। थल समीर बहने का समय कब होता है? थल मतलब रात, थल मतलब रात, थल मतलब रात, थल मतलब रात, समुद्र मतलब दिन। अगला भी इसमें वही है, समुद्र समीर के बहने का समय, समुद्र मतलब दिन, समुद्र मतलब क्या होगा? दिन। क्यों दिन होगा इसको भी याद करवा देते हैं। समुद्र दिन ही होगा क्योंकि हम लोग बीच पे जाते हैं हवा का मजा लेने। बीच पे कब जाते हैं? कुछ शाम के समय जाते हैं, कुछ दिन ही समझिए उसका उजाला रहता है तभी जाते हैं, कुछ दिन के समय। आप देखे भी होंगे दोपहर में भी लोग ऐसे ही लेटे रहते हैं वहाँ पे बीच पे। तो वो कब होता है? तो वो दिन में होता है। तो समुद्र समीर बहने का समय कब होता है? तो वो कब होता है? दिन में होता है। और किधर से किधर बहता है? तो समुद्र समीर की जब भी चर्चा होगी तो समुद्र के तरफ से हवा बहेगी, किधर जाएगी? थल के तरफ जाएगी। थल समीर कब होता है? रात में होता है। तो रात में किधर से किधर जाता है? तो वो होगा आपका थल के तरफ से किधर जाएगी? तो वो समुद्र के तरफ जाएगी। अगला है गहरे रंग के कपड़े पसंद करने का समय कब होता है? गहरा मतलब क्या होगा? गहरा मतलब हो जाएगा आपका सर्दी। गहरा मतलब क्या हो जाएगा? सर्दी को। गहरा मतलब, गहरा मतलब ग से गहरा, ग से गर्मी कभी मत समझिएगा। ग से गहरा है लेकिन यूज किस में होता है? सम, अ, सर्दियों में यूज होता है। हल्के रंग के कपड़े पसंद करने का समय क्या है? गर्मी। हल्के रंग यानी गर्मी के मौसम में, हल्के रंग यानी गर्मी के मौसम में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही एक और क्वेश्चन हमको याद आ रहा है, जो अभी हम लोग कंबल के बारे में सोच रहे थे, कंबल से संबंधित ही एक और क्वेश्चन है। सर्दियों में एक मोटा वस्त्र पहनने की तुलना में उसी मोटाई का कई परत का बना वस्त्र अधिक उष्णता क्यों प्रदान करता है? इसकी व्याख्या कीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव था इसमें। तो वो क्यों होता है? तो यदि वस्त्र कई परतों का बना हो तो उसकी परतों के मध्य वायु, अधिक वायु एकत्रित हो जाती है। परतों के मध्य क्या, यानी बीच में क्या होता है? अधिक वायु एकत्रित हो जाती है, तो वायु ऊष्मा की कुचालक होती है। इस प्रकार ऊष्मा के कुचालन की क्षमता बढ़ जाती है और कई परतों से बना वस्त्र अधिक उष्णता प्रदान करता है। Concept clear. इसके बाद आगे हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका सात नंबर है। चलिए इसका भी थोड़ा सा आंसर दे ही देते हैं ताकि आपको याद रहे।
गर्म जलवायु के गर्म जलवायु के स्थानों पर यह परामर्श दिया जाता है कि घरों की बाहरी दीवारों पर श्वेत यानी सफ़ेद पेंट किया जाए। आप व्याख्या कीजिए। तो इसका व्याख्या तो हम पहले भी बता दिए, लेकिन फिर से बता देते हैं। सफ़ेद पेंट वाली वस्तुएं ऊष्मा कम अवशोषित करती है, ये ऊष्मा को अधिक परावर्तित करती है, यानी एब्जॉर्ब नहीं करती है, परावर्तित कर देती है, आओ जाओ सनम कर देती है। तो ये अतः क्या करती है, सफ़ेद पेंट वाली बाहरी दीवारों से घर अधिक गर्म नहीं होगा। तो इससे क्या होता है, बाहरी दीवार उसका अधिक गर्म नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपको टिक मारने वाला क्वेश्चन है, चलिए टिक करते हैं हम। 30 डिग्री सेल्सियस के एक लीटर जल को 50 डिग्री सेल्सियस के एक लीटर जल के साथ मिलाया गया मिश्रण का ताप होगा। अब 30 डिग्री और 50 डिग्री एक साथ मिलाएंगे तो क्या होगा, तो दोनों जुटेगा नहीं, हमेशा याद रखिएगा 30 और 50 के बीच में हो जाएगा। तो इसका क्या हो जाएगा, 30 डिग्री सेल्सियस तथा 50 डिग्री के बीच में होगा, क्योंकि उसका ताप कितना 30 डिग्री है, इसका कितना 50 डिग्री है, तो दोनों को मैच कराएगा तो लगभग बीच का जो भी स्थान मिलेगा तो इसी के बीच में कुछ हो जाएगा, डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। अब इसी तरह अगर दोनों बराबर होता है, यानी दोनों 30 डिग्री है, तो कुछ भी परिवर्तन नहीं होता, क्योंकि वो भी उतना ही गर्म है, ये भी उतना ही गर्म है, तो दोनों का परिवर्तन नहीं होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 40 डिग्री सेल्सियस ताप की लोहे की किसी गोली को कटोरी में भरे 40 डिग्री ताप के जल में डुबाया जाए, इस प्रक्रिया में ऊष्मा का क्या होगा, तो ऊष्मा का इसमें कुछ भी नहीं हस्तांतरण होगा, न तो लोहे की गोली से जल की ओर, न ही जल से लोहे की गोली की ओर हस्तांतरण होगा, यानी कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि दोनों बराबर गर्म है तो क्या हस्तांतरित करें, कम ज़्यादा होता तभी तो हस्तांतरित होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, लकड़ी की एक चम्मच को आइसक्रीम के प्याले में डुबाया गया है। लकड़ी के एक चम्मच को आइसक्रीम के प्याले में डुबाया गया है, इसका दूसरा सिरा, इसका मतलब लकड़ी का दूसरा सिरा क्या होगा, अब क्या होगा, लकड़ी है तो उसमें का क्या है, ये कुचालक है, तो दूसरा सिरा को कोई फर्क ही नहीं पड़ता, वो लेके जाएगा ही नहीं, यही होगा, ठंडा नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और ये इस लेसन का लास्ट क्वेश्चन है। स्टेनले स्टेनलेस इस्पात की कढ़ाई में प्रायः कॉपर यानी तांबे की तली लगाई जाती है, इसका कारण हो सकता है वही चीज़ हम बोले कि तांबे यानी नीचे लगाया जाता है। आपको मैंने कंसेप्ट भी क्लियर कराया था कि कुछ ऐसे बर्तन होते हैं जल्दी गर्म हो जाते हैं, जल्दी ठंडा हो जाते हैं, उसमें भी क्या होता है सब्जी जल्दी जल जल जाता है, बनता नहीं है, जल जाता है। तो वही चीज़ है, स्टेनलेस इस्पात की कढ़ाई में प्रायः कॉपर यानी तांबे की तली लगाई जाती है, इसका कारण हो सकता है। तो इसका कारण क्या हो सकता है, तो स्टेनलेस इस्पात की अपेक्षा तांबा ऊष्मा का अच्छा चालक है। ऊष्मा क्या होता है, अच्छा चालक है, इसलिए उसमें किसका परत लगाया जाता है, तांबे का तली लगाई जाती है, तांबे का तली लगाई जाती है ताकि वो आसानी से सब्जी बनाया जा सके और वो एक अच्छा चालक भी होता है उसमें का। तो इस लेसन में इतना ही। आ, ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और कम से कम एक क्वेश्चन तो आपसे हमें ज़रूर पूछना चाहिए। आप लोग आजकल क्वेश्चन का आंसर नहीं दे रहे हैं, पता नहीं क्यों नहीं दे रहे हैं। मे बी मुझे तो यही लग रहा है कि जो भी वीडियो जा रहा है उसे आप लोग डायरेक्ट डाउनलोड कर ले रहे हैं। हम आपसे एक क्वेश्चन पूछेंगे, बहुत ही आसान सा सवाल होगा। हम ये जानना चाहते हैं आपसे कि जो सामान्य मनुष्य का तापक्रम होता है, यानी जो ताप होता है, जो टेम्परेचर होता है, वो कितना होता है? दोनों में हमको बताइए, सेल्सियस में भी बताइए, फ़ारेनहाइट में भी बताइए हमें कितना होता है सामान्य मनुष्य का टेम्परेचर और वो किसकी सहायता से मापते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो भी हम जल्द लेके आएंगे। हम आपका लगभग कोशिश कर रहे हैं कि NCERT के जितने वीडियोस बन सके, यानी जितने लेसन है सारे के वीडियोस बन सके, सारा चीज़ चैप्टर बाई चैप्टर मैं आपको पढ़ा दूं, याद भी करवा दूं और उसके कारण आपको NCERT पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़े। आप इस वीडियो को देख लीजिए, देखने के बाद आप जाइए NCERT बुक उठा के देखिए, देखिए एक भी लाइन मैंने छोड़ा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें कमेंट करके बताइए कि सर ये पॉइंट छूटा हुआ है, और अगर नहीं छूटा है तो लाइक तो बनता ही है, क्योंकि इतनी मेहनत जो हो रही है, तो लाइक ज़रूर करें, शेयर दोस्तों के बीच ज़रूर करें और से और लोगों को बढ़ाने की कोशिश करें ताकि आगे भी वीडियोस आपके लिए बनाया जा सके। और कमेंट बॉक्स में हमें ये भी बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा तथा जो भी प्रश्न पूछे गए उसके भी जवाब ज़रूर दें। Okay, thanks for watching this video. फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।